चलिए तो बात करने वाले हैं GAIL India के बारे में। GAIL India के अंदर एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है और हो सकता है कि अच्छा खासा मोमेंटम आपको GAIL India के अंदर देखने को मिले। लेकिन देखिए, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं यही कहना चाहूँगा कि काफ़ी सारे निवेशक पैनिक में आ जाते हैं कि जब न्यूज़ अच्छी हो और स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिले तो फिर क्वेश्चन पूछते रहते हैं कि आखिरकार ऐसा क्यों हुआ, आपने तो बताया था कि स्टॉक जो है ऊपर जाना चाहिए, स्टॉक के अंदर मूवमेंट नहीं हुआ। तो देखिए, यहाँ पे मैं वही बताना चाहता हूँ कि स्टॉक मार्केट के अंदर जो हम लोग को असलियत में तैयारी करके चलनी पड़ती है वो नीचे की तैयारी करके चलनी पड़ती है कि स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिलेगा। देखिए, अच्छी कंपनी है, नीचे की तैयारी करके चलेगा, डेफिनेटली सौ परसेंट आपको उसके अंदर मुनाफा देखने को मिलेगा। तो इसी तरीके से अगर GAIL India की बात करते हैं तो एक बड़ी खबर आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है और अब बड़ी हलचल आपको शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँ कि इंडिया का सबसे बड़ा ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट ये कंपनी अब बनाने वाली है, स्टैब्लिश करने वाली है। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि सरकार के स्वामित्व वाली कंपनी है GAIL India. तो सबसे बड़ा प्लांट जो है अब लगाती हुई नजर आएगी, बड़ी हलचल आपको कंपनी के बिजनेस के अंदर देखने को मिलेगी। तो आज के दिन जो है बड़ा अनाउंसमेंट देखने को मिल चुका है। कंपनी के जो डायरेक्टर हैं उनकी तरफ से हम लोग को ये स्पीचेस देखने को मिल रही। अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि ये जो प्लांट बनता हुआ नजर आएगा कितना टाइम पीरियड आपको इसके अंदर देखने को मिल सकता है। तो इन्होंने बताया कि लगभग बारह से लेकर चौदह महीने का टाइम पीरियड लगेगा, ये पूरी प्रोसेसिंग हमें यहाँ पे कंप्लीट होती हुई नजर आएगी। तो अब खबर आ चुकी है और ये प्लांट कहाँ पे लगता हुआ नजर आएगा तो वो भी जो है इन्होंने प्लेस यहाँ पे दे दिया है और मध्य प्रदेश के अंदर इनकी यूनिट जो है हम लोग को यहाँ पे लगते हुए नजर आने वाली है। अब देखिए, कैपेसिटी की बात करते हैं तो अभी आपने एक लेटेस्ट खबर देखी थी कि N T N T P C hydrogen plant establish करने वाली है। तो इसकी कैपेसिटी की बात करते हैं तो पाँच मेगावाट के आसपास निकल कर आ रही है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये जो प्लांट बनता हुआ नजर आएगा लगभग दस मेगावाट के आसपास इसकी कैपेसिटी हम लोग को देखने को मिलेगी। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि अगर नेचुरल गैस की हिस्सेदारी की बात करते हैं तो फिलहाल की डेट में लगभग सिक्स पॉइंट टू परसेंट के आसपास निकल के आ रही है और सरकार ये चाहती है कि ये हिस्सेदारी हम लोग को बढ़ती हुई नजर आए और दो हज़ार तीस का जो प्लान सरकार की तरफ से तय किया गया है इस हिस्सेदारी को बढ़ाकर पंद्रह परसेंट के आसपास करने वाले हैं। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि गैस की जो खपत है उसको भी लगभग साढ़े तीन गुना बढ़ाने वाले हैं। तो ओवरऑल क्या है कि लक्ष्य थोड़ा सा लंबा इन्होंने रखा है, तो यहाँ पे लगभग छह सौ मिलियन का मानक ये तय करते हुए नजर आ रहे हैं। हाल फिलहाल में अगर देखा जाए तो सरकार चाहती है कि सरकारी ईंधन परिवहन में इस गैस का प्रयोग किया जाए या फिर खनन क्षेत्र में जो है हमें ये सारी चीज़ें देखने को मिले। तो देखिए, ओवरऑल जो इम्पैक्ट है वो पॉजिटिव हमें इस कंपनी के अंदर अब देखने को मिलने वाला है। तो अगर वैसे भी share price की बात करते हैं तो स्टॉक के अंदर हम लोग को इतनी ज़्यादा गिरावट नहीं देखने को मिली है। मैं आपको बताना चाहूँ कि लगभग एक सौ छियासठ रुपये के आसपास ये स्टॉक दिखाई दे रहा था। इससे ऊपर के भी लेवल आपको इस कंपनी के अंदर बनते हुए नजर आए, लगभग एक सौ सत्तर रुपये के आसपास चला गया था, लेकिन अभी हाल फिलहाल में एक सौ पचास रुपये के लेवल आपको इसके अंदर देखने को मिल रहे हैं। तो देखिए, ओवरऑल जो सिलसिला बना हुआ है वो अप एंड डाउन का है। स्टॉक के अंदर जरूर गिरावट देखने को मिली है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से बेहतरीन कंपनी है। थोड़ा बहुत और अगर नीचे गिरता हुआ नजर आता है तो वापस से आप इसके अंदर क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म का रास्ता इस कंपनी के अंदर साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि स्टॉक डेफिनेटली आपको ऊपर की तरफ लेवल दिखाता हुआ नजर आने वाला है।
दोस्तों, अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.